हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो दोस्तों, इस पर में आप देख रहे हैं MCA T20 CUP का जो यहाँ पर ट्वेंटी थर्ड मैच खेला जाने वाला है, Lanka Lions versus United for cricket, इन दोनों टीम्स के बीच उसके मैच प्रीव्यू स्टार्ट एनालिसिस। तो मैच के प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपको फाइनल टीम्स चाहिए तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल मस्ट भी ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आप टेलीग्राम पर जाइए, जाकर target win fantasy के साथ कीजिए और हमारे ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन कर लीजिए तुरंत। और वहाँ पर आपको टॉस के बाद, रनअप के बाद फाइनल टीम्स मिल जाएगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग का। तो गाइस, अगर आपको टेलीग्राम की लिंक चाहिए तो लिंक आपको कहाँ पर मिलेगी, हमारे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस, देर किस बात की, फाइनल टीम्स के लिए आप अभी के अभी हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। साथ में गाइस, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में वीडियो को लाइक करके स्टार्ट कीजिए। बात करें मैच की तो देखिए, कल सुबह सात बजे इंडियन टाइम के अनुसार ये मैच शुरू होने वाला है। Venue U K M Y S D cricket Oval Bangi Malaysia में होगा। और यहाँ पर हल्की सी बारिश की चांसेस है, अगर कोई फर्दर वेदर की न्यूज आए तो आपको टेलीग्राम पर जरूर इन्फॉर्म करूँगा। और गाइस, यहाँ पर पिच रिपोर्ट की बात करें, बॉलिंग फ्रेंडली पिच आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर एवरेज स्कोर बन रहा है, आप देख सकते हैं कि एक सौ सात तक, आ, मतलब क्या है कि रन्स उतना ज़्यादा नहीं स्कोर हो रहा है। बेसिकली यहाँ पर बॉलर्स को ही ज़्यादा फायदा मिल रहा है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर और बॉलर्स को लेके ही यहाँ पर टीम बनाना पड़ेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर दोनों टीम्स के लास्ट कुछ मैचेस की बात करें, LKL की टीम देखिए दो मैच में एक जीते, यूएफसी की टीम दो मैच में एक भी मैच नहीं जीत पाए। तो रिसेंट स्टार के हिसाब से थोड़ा सा LKL जो है आगे रहेगा। और गाइस, वेन्यू रिकॉर्ड्स की बात कर लेते हैं, इस सीजन का टोटल मैच हुए है बाईस, बैटिंग फर्स्ट जीते दस और बैटिंग सेकंड जीते ग्यारह और एक मैच अबंडन हुए थे। तो दोस्तों, आज के मैच prediction की बात कर लेते हैं। LKL की विनिंग चांसेस फिफ्टी परसेंट, यूएफसी की विनिंग चांसेस फिफ्टी परसेंट। मतलब जैसा कि आपने देखा रिसेंट स्टार्स में भी कि दोनों टीम का आ, मतलब रिसेंट रिकॉर्ड्स उतना अच्छा नहीं है और उतने मतलब आ, क्या बोलते हैं कि वन साइडेड भी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर दोनों टीम्स का विनिंग रेशियो फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट करके ही है। तो दोस्तों, आ, अब हम बात करेंगे दोनों टीम की प्रॉबल प्लेइंग से, उसके साथ एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर क्या हो सकता है, साथ में प्लेयर रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए, लंका लायंस की तरफ से सबसे पहले बात करें, उपुल सतकुमार ओपनिंग करने वाला है नवीन देवंदी का साथ। उपुल सतकुमार की बात करें, छत्तीस रन जीरो रन दो मैच पर बनाए, तो पहला मैच पर अच्छे चले थे, दूसरे मैच पर जीरो पर आउट हुए। तो नवीन देविंदर जो है दो मैच खेले, पाँच रन नौ रन बनाए, तो ये आपके लिए उतना अच्छा चॉइस नहीं रहने वाला है। लेकिन उपुल सतकुमार जो है लास्ट मैच पर जीरो बनाए, इसका मतलब ये नहीं कि प्लेयर अच्छा नहीं है, प्लेयर बहुत बढ़िया है और इस मैच पर भी अच्छे कर सकते हैं। नंबर तीन की बात करें, निरंजन विजय सिंह के टी टेन में भी खेल चुके हैं और इनके पास एक्सपीरियंस भी है अच्छा, चौदह रन तेईस रन सात में पर विकेटलेस गए। लेकिन एक बात ध्यान में रखिए कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी कर रहा है, वन डाउन बैटिंग उसी के साथ बॉलिंग कर रहा है, मतलब मिनिमम दो ओवर जरूर डालेगी।
तो आपके लिए एक अच्छा पिक हो सकता है निरंजन विजय सिंह के, वाइस कैप्टन भी आप इनको बना सकते हो। मोहम्मद रिफ्की इमरान खामिस तीस रन सात रन, नंबर चार पे आके भी अच्छे खासे बैटिंग कर रहा है, थोड़ा बहुत आपके लिए अच्छा चॉइस होगा। सुरंगा पेरेरा दो मैच पर आ, खेले, वहाँ पर बैटिंग मिले इनको, जीरो रन दो रन, लेकिन दो मैच पर देखिए बॉलिंग करके भी दो विकेट निकाला, एक और एक विकेट। तो सुरंगा पेरेरा आपके लिए अच्छा चॉइस हो सकता है क्योंकि देखिए नंबर पाँच पर बैटिंग करने आ रहा है, उसी के साथ बॉलिंग भी कर रहा है रेगुलरली, तो आपके लिए बढ़िया चॉइस होगा। निमेश रसंगा सिल्वा कैप्टनसी कर रहा है अपनी टीम के लिए, बासठ रन एक विकेट। तो देखिए जैसा कि आपने यहाँ पर देखा कि टॉप ऑर्डर उतना अच्छा कुछ नहीं कर पाए एक आध प्लेयर्स के सिवा, तो यहाँ पर नंबर छः वाले जो बैट्समैन है निमेश रसंगा सिल्वा कैप्टनसी जो कर रहा है अपनी टीम का, वो यहाँ पर देखिए बासठ रन मार गए और साथ में एक विकेट भी निकाला, तो आपके लिए बहुत बढ़िया कैप्टनसी का चॉइस ये रहेगा। और उसके बाद जो आएगा देखिए थुसार कोदिकोरा दस चौंसठ रन, उसके साथ जीरो विकेट और जीरो विकेट, तो ये आपके लिए ठीक ठाक चॉइस रहेगा क्योंकि देखिए नंबर सात में आके भी अच्छी बैटिंग कर रहा है। इससे बड़ी बात क्या है कि दो मैच पर लगातार बॉलिंग भी करे। और नंबर आठ पर आएंगे थिक्सना लियानागे, दो मैच पर बैटिंग मिले, zero run zero run. Mohammad Khairullah सात रन चार रन, उसके साथ दो विकेट और एक विकेट, दो मैच पर टोटल तीन विकेट निकाला, तो मोहम्मद खैरुल्ला आपके लिए ठीक ठाक चॉइस रहेगा। नवीन धनंजय नौ रन बनाया, साथ में दो मैच पर देखिए दो विकेट है, पहला मैच पर एक, दूसरे मैच पर एक, तो ठीक ठाक चॉइस ये भी आपके लिए रहेगा। फरिस सिकंदर विकेट कीपिंग ऑप्शन पर रहने वाले दूसरे प्लेयर है, यहाँ पर इनकी रिसेंट में कोई अच्छा रिकॉर्ड्स नहीं रहे, दो यहाँ पर एक मैच पर बैटिंग करके जीरो पर आउट हुए। और बेंच पे जो प्लेयर रहने वाले हैं इनके स्टेट्स भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी, तो यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए बेंच पर एक कैप्टन है, मतलब जब ये खेलते ये कैप्टनसी करते हैं, नहीं तो यहाँ पर इसकी जगह निमेश रसंगा सिल्वा कैप्टनसी करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से आप चेक कीजिए कि कौन कौन से प्लेयर LKL team की तरफ से आपके लिए स्मॉल लीग पर मास्ट चॉइस रहेगा। उपुल सतकुमारा, निरंजन विजय सिंह, मोहम्मद रफीकी इमरान, सुरंगा पेरेरा, मोहम्मद खैरुल्ला, ये गई पांच चॉइसेस। उसके साथ देखिए गाइस यहाँ पर नदीम धनंजय, तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए स्मॉल लीग की टीम पर बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाला है। आप चाहो तो इनको ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो क्योंकि देखिए ये ऐसा डोमेस्टिक लीगों में आ, उतना ज़्यादा अंतर नहीं रहता है ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग प्लेयर्स के बीच, सिर्फ एक से लेकर दो प्लेयर्स तक यहाँ पर डिफरेंस बनता है, तो इसलिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा से प्लेयर्स को ड्रॉप करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और यूएफसी टीम की तरफ से बात करें अभी देखिए कासिफ सजाद ओपनिंग करने वाले मुराद अली के साथ। कासिफ सजाद की बात करें एक ही मैच खेले वहाँ पर तेईस रन बनाया, तो ठीक ठाक जो सब प्लेयर रहेगा ओपनिंग में आके तेईस रन ठीक ठाक है क्योंकि देखिए जहाँ पर एवरेज स्कोर बन रहा है एक सौ सात के अंदर, तो वहाँ पर आ, आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कोई भी प्लेयर यहाँ पर सेंचुरी मारेगा, अस्सी रन नब्बे रन मारेगा, तो ऐसा नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर बीस प्लस रन भी बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। मुराद अली जो कि है पंद्रह रन के साथ विकेटलेस, एवरेज जो सब प्लेयर रहेगा क्योंकि देखिए पहला मैच पर तो स्टार्ट मिल गए थे लेकिन उसके बाद इनिंग्स को ज़्यादा आगे तक कन्वर्ट नहीं कर पाए और बॉलिंग भी मिले इनको, पार्ट टाइम बॉलिंग करता है लेकिन बॉलिंग करे। और अब मान लीजिए कि दो ओवर इनकी पक्का है तो फिर से इस मैच पर डालने वाला है, लेकिन अगर चार भी डाल जाए तो वो भी आपके लिए अच्छा होगा। लेकिन बहुत ही बड़े प्लेयर आपके लिए हो सकता है क्योंकि देखिए बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी कर रहा है, ओपनिंग में आ रहा है कैप्टनसी भी कर रहा है अपनी टीम के लिए। नंबर तीन की बात करें नीतीश सेतु माधवन सात रन दो विकेट, बढ़िया चॉइस होगा आपके लिए, क्योंकि देखिए नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है, उसके साथ बॉलिंग कंफर्म है इनका और साथ में दो विकेट भी निकाला। जैसे कि पिछले हमने दो चार प्लेयर्स के पास देखा कि बॉलिंग तो रेगुलर मिल रहा है लेकिन विकेट्स नहीं है, लेकिन इसको देखिए नंबर तीन पर बैटिंग कर रहा है, जब जब बॉलिंग मिले और विकेट निकाल ले जाए, आपके लिए बढ़िया चॉइस हो सकते हैं। अमीन मोहम्मद आठ रन किए, अच्छा चॉइस नहीं रहे। कमरान हमीद बाईस रन, साथ में विकेटलेस, ठीक ठाक चॉइस आपके लिए हो सकता है। याजिद शाह विकेट कीपिंग ऑप्शन पर रहेगा, तीन रन किए लास्ट मैच में, नंबर छः पर आ रहा है। जाहिद फजल सत्रह रन एक विकेट, एवरेज चॉइस ये भी आपके लिए रहेगा कि एक बॉलिंग ऑलराउंडर जगह खेल रहा है तो आप इनको जरूर अपनी टीम पर रखिए। मोहम्मद यूसरी राउफ दो रन किए लास्ट मैच पर। किसान कुमार अनंथन आठ रन, साथ में यहाँ पर विकेटलेस। जीसुभन रामासुंदरन दो रन किए लास्ट मैच पर, उतना बड़े चॉइस आपके लिए नहीं रहने वाला है। नफीस आलम एक रन के साथ दो विकेट निकाला, मतलब आप समझिए कि बॉलिंग सेक्शन से आपके लिए यहाँ पर सिर्फ नफीस आलम ही रेगुलर बॉलिंग करते हुए देखने को मिलेगी। उसी के साथ देखिए रिसेंट में विकेट भी निकाला, दो विकेट एक ही मैच पर खेले और विकेट दो विकेट निकाल लिया, तो आपके लिए नफीस आलम एक बहुत ही बढ़िया चॉइस हो सकते हैं बॉलिंग सेक्शन से। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि कौन कौन से प्लेयर आपके लिए यूएफसी टीम की तरफ से मास्ट पिक रहना चाहिए स्मॉल की टीम पर। तो सबसे पहले जो नाम आ गया वो है यहाँ पर कासिफ सज्जाद, मुराद अली, नितेश सेतु माधवन तीन हो गए हैं, उसके साथ कमरान हमीद और जाहिद फजल को आप ट्राई कर सकते हो, थोड़ा सा डिफरेंस में ये गई पांच चॉइसेस। उसके साथ नफीस आलम ये गई छठा चॉइस। तो ये छः प्लेयर्स आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस इस मैच पर रहने वाले हैं। तो दोस्तों अब हम देख लेंगे कि स्मॉल के लिए कौन कौन से player best captain vice captain choice पर रहेगा, मतलब डिफॉल्ट कैप्टन से वाइस कैप्टन चॉइस पर रहने वाला है। तो यहाँ पर रहेगा उपुल सतकुमारा, कमरान हमीद, तुषारा कोडिकरा, कासिफ साजाद। तो ये चार को आप आपके स्मॉल की टीम पर कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाइए, आपके लिए बहुत ही सेफ और डिफॉल्ट रहने वाले हैं। तो गाइस ग्रैंड लीग चॉइसेस की बात करें, मुराद अली, अमीन मोहम्मद, सुरंगा पेरेरा, निमेश रसंगा सिल्वा, तो ये चार आपके लिए ग्रैंड लीग पर बढ़िया चॉइस हो सकते हैं। आप इनको ग्रैंड लीग पर दो कोई दो को चूज करके रिस्की कैप्टन वाइस ट्राई कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पर एक से लेकर तीन तक अलग अलग टीम पर रोटेशन करते हुए भी कॉम्बिनेशन बनाकर ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस फिलहाल ये रहेगा आपके लिए स्टैट्स एनालिसिस की बात। अभी चलते हैं ड्रीम लीग की तरफ, वहाँ पर हमने एक स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन फाइनल टीम जो है वो आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको मिल जाएगी। तो गाइस देर किस बात की, फाइनल टीम्स के लिए आप अभी के अभी हमारा telegram channel ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों telegram channel ज्वाइन करने का और एक इंपॉर्टेंट रीजन क्या है कि जो मैचेस हम वीडियो के थ्रू कवर नहीं कर पाते उसके टीम्स हम दे देते हैं टेलीग्राम पर, तो इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन करना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ, दो यहाँ पर दो विकेट कीपरिंग ऑप्शन आपके लिए मिल जाएगी, एक है वाइसा, दूसरा है एम फरीस। तो यहाँ पर फिलहाल जो सबसे सेफ होगा ये वाइसा यहाँ पर रहने वाला है विकेट कीपरिंग ऑप्शन पर सबसे सेफ ऑप्शन एम फरीस को आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कर लीजिए। देखिए यहाँ पर यू अनिरुद्ध जो है सेफ पिक रहेगा बैटिंग सेक्शन में, के शाहजाद, एन विजय सिंह, ये तीन टॉप चॉइसेस पर रहेगा। एन देविंदा, के कुमार, साथ में पर ए मोहम्मद, एन सिल्वा आपके लिए ग्रैंड लीग पर बड़े चॉइस हो सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की एक बार बात कर लेते हैं, के हमीद, एम रिफकी, साथ में टी कोडिकारा और एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर हमारे पास रहेगा जो है जे रामासुंदरम। बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, लेकिन अच्छे फॉर्म नहीं होने की वजह से इनको लोगों ने पिक नहीं करा, लेकिन हम यहाँ पर पिक किए। अगर आ, हमारे फाइनल टीम्स पर रहे तो वो आपको टेलीग्राम पर पता चल जाएगा। बॉलिंग सेक्शन की एक बार बात कर लेते हैं। एम खैरुल्ला रहने वाला है, एस पेरेरा, उसी के साथ रहेगा देखिए यहाँ पर एन धनंजया। तो दोस्तों यहाँ पर कैप्टनसी वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में बात करें तो सेफ कैप्टन चॉइस सबसे पहले जो रहेगा यू अनुरुद्धा, साथ में पर सेफ वाइस कैप्टन रहने वाला है के हमीद। सेव करके प्रीव्यू आपको दिखा देता हूँ, प्रीव्यू थोड़ा सा ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों देखिए वाई सर रहने वाला है विकेट कीपिंग सेक्शन पर, बैटिंग में है के साजाद, यू अनुरुद्धा, एन विजय सिंह के तीन टॉप चॉइसेस बैटिंग में। और ऑलराउंडर ऑप्शन की बात करें के हमीद, एम रिफकी और जे रमासुंदरम, टी कोडिकारा, ये चार आपके लिए टॉप ऑलराउंडर चॉइस पर रहेगा। लेकिन यहाँ पर जे रमासुंदरम जो है थोड़ा सा रिस्की है, आप इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, लेकिन हमने यहाँ पर स्मॉल लीग पर थोड़ा सा रिस्क ऑप्शन में लिया। अगर आप चार से लेकर दस मेंबर तक खेल रहे हो तो इस टीम के साथ आप जा सकते हो, इस ऑलराउंडर के साथ आप जा सकते हो। और बॉलिंग में देखिए सबसे तीन top option M Khairullah, S Perera और एन धनंजय। तो गाइस यहाँ पर फिलहाल हमारी टीम का कैप्टन रहने वाले यू अनुरुद्धा और साथ में यहाँ पर के हमीद। आप ग्रैंड लीग के लिए अभी ट्राई कर लीजिए, यहाँ पर एम खैरुल्ला, टी कोडिकारा, के सजात, वाइसा, एन विजय सिंह और जे रामासुंदरम, इन छह प्लेयर्स को आप जरूर ट्राई कीजिए अगर आप इस कॉम्बिनेशन के साथ ग्रैंड लीग खेल रहे हो तब। तो गाइस फिलहाल एरिया का आपको एक स्मॉल लीग का डेमो टीम, फाइनल टीम्स के लिए आप अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। और दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और दोस्तों एक अच्छा सा टीम बनाइए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।